आदाब नमश्कार सस्रेकाल आप सभी का इस्तक्पाल है आपके अपने चैनल लाइफ विद खेयर में गर्मियों के दिन हैं इसमें हमारी स्किन मुर्जाई हुई रहती है जहां हमें गर्मियों में पानी पीना चाहिए शौवर लेना चाहिए वहीं हमें कुछ ऐसे काम भी करने चाहें जिस से हमारी स्किन ग्लो करें और हम फ्रैश फील करें गर्मियों में स्किन को ग्लो कराने के लिए और हमें फ्रैश फील कराने के लिए दही और बेसन का पैक हमारे लिए बहुत फायदे मन रहता है दही और बेसन दोनों ही इसकिन के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन होते हैं इससे इसकिन में होने वाली कई परिशानियों से पचा जा सकता है ऐसे में आए जानते हैं कि बेसन और दही को चेहरे पर लगाने से क्या फाइदे हो सकते हैं बेसन में प्रोटीन, फाइबर, आइरन, मैगनेशियम, पोटेशियम और जिंक जैसे न्यूट्रियंट्स पाइजाते हैं वहीं दही में भी कैल्शियम, राइबो फ्लैमिन, विटामिन बेसिक्स और विटामिन बी-12 जैसे न्यूट्रियंट्स पाइजाते हैं और यह जानते हैं इनी स्किन पर लगा कर क्या फायदे होते हैं सबसे पहले तो दही और बेसन के पैक को लगा कर दाख दब्मों से छुटकारा मिलता है दही में विटामिन C और लाक्टिक एसिड पाई जाते हैं ये मुहासों को दूर करते हैं वहीं बेसन में स्किन की रंगत को निखारने का काम करती है इससे स्किन पर मौझूद extra oil और dead cell से बचा जा सकता है दही और बेसन का पैक टैनिंग को दूर रखता है दही और बेसन दोनों ही टैनिंग के परिशाने से चुटकारा दिलाते हैं इससे स्किन की रंगत भी साफ होती है और आपकी स्किन का pH लावल भी मेंटीन रहता है दही और बेशन का पैक स्किन में नमी बरकड़ा रखता है ड्राई और बे जान इसकिन से बचने के लिए बेशन और दही बहुत फायदे बंद होते हैं या आपके स्किन में नमी को लॉक करने में मदद करते हैं इससे ड्राइ स्किन जैसी परिशानिया दूर होती है आप जानकर हैरान दह जाएंगे कि दही और बेसन का पैक जुरियों को भी दूर करता है दही फ्री रैडिकल से छुटकारद दिलाता है वहीं बेसन इसकिन को टाइट करने में मदद करता है दही में गुट फैट्स होते हैं जो इसकिन में फ्लाक्सिबेटी लोच को बनाये रखने में बहुत मदद करते हैं इसलिए दही और बेसन का पैक हमारी इसकिन के लिए बहुत ज्यादा बेनिफीशियल है और हमारी स्किन की कई परिशानियों को दूर करता है इसलिए ये पैंक जरूर इस्तामाल करें और अपनी स्किन पर गलो टाइटनेस पर करा रखें यों से भी चुट करा पाएं तो हमारी मालूमात पसंद आती है तो आप अपने चैनल लाइफ इट कियर को लाइक, शियर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले